मैं Sangeeta Dhupia, lecturer interior decoration, government women's polytechnic college Udaipur. आज मैं आपको थर्ड ईयर के subject interior material and construction third ID 306 के टॉपिक fire protection के बारे में बताऊंगी। Important consideration in fire protection. आज के समय में आर्किटेक्ट्स व इंजीनियर्स भवनों को अधिक सुविधाजनक तथा सुरक्षित बनाने की कोशिश करते हैं। इसके लिए भवन बनाते समय बहुत सी बातों का ध्यान रखना आवश्यक है, जैसे भवन को अग्नि से सुरक्षित बनाने के लिए भवन में क्या-क्या करना चाहिए। फर्स्ट, भवन के विभिन्न भागों जैसे फ्लोर, वॉल्स आदि के निर्माण में अग्निसह सामग्री का प्रयोग करना चाहिए। सेकेंड, यदि भवन में आग लग जाती है तो भवन में रहने वाले लोगों को भवन से शीघ्र व सुरक्षित बाहर निकालने का प्रबंध होना चाहिए। थर्ड, अग्नि को फैलने से रोकने के लिए बाधा उत्पन्न करके, अर्थात भवन को छोटे-छोटे भागों में विभाजित करके बनाना चाहिए। अग्नि के एक बार फैल जाने के पश्चात यदि उसे बुझाया न जाए तो वह समीप की सभी सामग्रियों को नष्ट कर देती है। अतः भवन निर्माण के लिए उपयोग में आने वाली सभी सामग्रियों के बारे में जानकारी लेकर उसका सही उपयोग करना चाहिए। विभिन्न पदार्थ जो अधिकतर निर्माण कार्यों में काम में लाए जाते हैं के अग्निसह गुण इस प्रकार हैं। फर्स्ट, ब्रिक। किसी भी भवन के निर्माण में प्रथम श्रेणी की अच्छी अग्निसह ईंटों का प्रयोग करना चाहिए। ईंट की चिनाई से बनी हुई दीवारें अच्छी अग्निरोधक होती हैं। स्टोन। अग्निसह निर्माण कार्यों में पत्थर का प्रयोग कम से कम करना चाहिए, क्योंकि पत्थर एक अच्छी अग्निसह निर्माण सामग्री नहीं है। ग्रेनाइट पर जब आग का असर होता है तो वह फट जाता है और विघटित हो जाता है। लाइमस्टोन साधारण अग्नि से ही नष्ट हो जाता है। सैंडस्टोन ही एक ऐसा पदार्थ है जो सामान्य अग्नि के प्रभाव को सह सकता है।
अतः सैंडस्टोन का प्रयोग अग्निसह भवनों के लिए किया जा सकता है। आयरन। लोहा न जलने वाली वस्तु है, लेकिन इसकी अग्नि प्रतिरोधक क्षमता बहुत कम होती है। ताप के बढ़ने पर लोहे में प्रसार होता है। अग्नि को बुझाने के लिए जब पानी का प्रयोग करना पड़ता है तो लोहा संकुचित होता है व इससे यह टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है व इससे संरचना को नुकसान पहुँचता है। लोहे के तत्वों को अग्निसह बनाने के लिए इन तत्वों को कंक्रीट के अग्निसह आवरण से ढका हुआ होना चाहिए। Cement concrete. कंक्रीट की अग्नि प्रतिरोधकता उसके घनत्व तथा इसमें मिलाई गई रोड़ी पर निर्भर करती है। फॉर्म स्लैग, सिंडर और ईंटों की रोड़ी कंक्रीट में अग्निसह के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। साधारण अग्नि का प्रभाव कंक्रीट की सतह से ढाई सेंटीमीटर नीचे तक होता है। इसलिए आरसीसी की अग्नि सह रचनाओं में कंक्रीट का ढक्कन ढाई सेंटीमीटर से अधिक रखना चाहिए। ग्लास कांच में ताप परिवर्तन से प्रसार व सिकुड़न बहुत कम होता है और इसलिए यह एक अच्छा अग्निसह पदार्थ माना जाता है। लेकिन अचानक ताप परिवर्तन से कांच फट जाता है। प्रबलित कांच का प्रयोग करने से कांच का फटना रोका जा सकता है। इसलिए अग्निसह भवन के दरवाजे कांच के बने होते हैं। टेराकोटा। यह ब्रिक्स की भांति ही क्ले प्रोडक्ट है। इसकी अग्निरोधक क्षमता ब्रिक्स से अच्छी होती है, पर यह कॉस्टली होता है। अतः इसका उपयोग फायर रेजिस्टिंग फ्लोर्स में ही किया जाता है। एस्बेस्टस। यह एक रेशेदार पदार्थ है। इसे सीमेंट में मिलाकर बढ़िया अग्निसह पदार्थ बनता है। स्ट्रक्चर के सभी अवयव एस्बेस्टस सीमेंट से ढके होने चाहिए।
वुड। लकड़ी के धीरे धीरे जलने के कारण और इसके इंसुलेटिंग गुण के कारण इसका अग्निसह संरचना बनाने में प्रयोग किया जाता है। लकड़ी को अग्निरोधक रसायनों में डुबोकर प्रयोग में लाने से संरचना की अग्निसह क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। इसके लिए ammonium phosphate, ammonium sulphate, borax, boric acid, zinc chloride आदि का लेप लकड़ी पर किया जाता है। इससे अग्नि लगने के समय लकड़ी के ताप बढ़ने की दर कम हो जाती है। अग्नि की लपटें फैलने की दर भी कम हो जाती है, जिससे अग्नि पर नियंत्रण में सहायता मिलती है। आजकल मार्केट में अग्नि प्रतिरोधी पेंट्स भी मिलते हैं, जिनका प्रयोग कर लकड़ी को अधिक अग्निसह बनाया जा सकता है। प्लास्टर। प्लास्टर या मसाला भी एक अदाह पदार्थ होता है। भवन की दीवारों व छत पर प्लास्टर की मोटी तह चढ़ा देनी चाहिए। इसके लिए सीमेंट मसाला ज़्यादा सही होता है। लोहे की बीम व पिलर्स पर जिप्सम प्लास्टर करने से इन्हें अधिक अग्निसह बनाया जा सकता है। फायर रेजिस्टिंग कंस्ट्रक्शन या अग्निसह निर्माण। सभी अग्निसह निर्माण कार्यों में अधिक से अधिक अग्निरोधक पदार्थों का प्रयोग करना चाहिए। संरचना के सभी भाग beam, pillars, lintels, arches, floor, ceiling, load bearing walls, partition walls आदि इतनी देर तक अग्निरोधक बने रहने चाहिए जितनी देर तक भवन में रहने वाले भवन में से बाहर सुरक्षित निकल जाएँ। कोई भी अग्निरोधक रचना बनाते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, वे इस प्रकार हैं। Walls and columns. Load bearing walls व पिलर्स अधिक मोटे होने चाहिए, क्योंकि मोटी दीवारें व स्तंभ अग्नि सह अधिक होते हैं।
पार्टीशन वॉल्स भी अग्निसह पदार्थ की बनी होनी चाहिए। आरसीसी, आरबीसी, मेटल लैथ, धातु की जाली, asbestos cement board, hollow blocks of concrete आदि का प्रयोग कर पार्टीशन वॉल बनानी चाहिए। वुडन पार्टीशन वॉल्स को अग्निसह प्लास्टर से ढकना चाहिए। लोड बियरिंग व अन्य दीवारों को अग्निरोधक प्लास्टर से ढकना चाहिए। ढांचेदार रचनाओं में लोहे के फ्रेम की जगह आरसीसी का फ्रेम काम में लेना चाहिए। लोहे का फ्रेम टेम्परेचर के कारण टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, इसलिए धातु के सभी अवयव ढके हुए होने चाहिए। ब्रिक व टाइल्स का ढक्कन या कवर कम से कम 10 सेंटीमीटर होना चाहिए, जबकि कंक्रीट का कवर 5 सेंटीमीटर होना चाहिए, जैसा कि फिगर वन में दिखाया गया है। फर्श बनाने के लिए जहाँ तक हो सके अग्निसह पदार्थों का प्रयोग करना चाहिए। लकड़ी के फर्श में मोटी लकड़ी की कड़ियाँ अधिक दूरी पर लगानी चाहिए। फर्श में जगह-जगह फायर स्टॉप्स लगे हुए होने चाहिए। अग्निसह फर्श के निर्माण में concrete jack arch floor with steel joist सही रहता है, जैसा कि फिगर टू में दिखाया गया है। फ्रंट डोर्स एंड विंडोज़ शीशे के बने होने चाहिए। जहाँ तक हो सके प्रबलित या रेनफोर्स्ड ग्लास का प्रयोग करना चाहिए। जहाँ तक हो सके फ्लैट रूफ का निर्माण करना चाहिए। ढालू छतों की सीलिंग अग्निसह बनाई हुई होनी चाहिए। दरवाजे व खिड़कियों में धातु के फ्रेम काम में लेने चाहिए। भवन में रहने वालों के लिए भवन में से जल्द ही बाहर निकलने की व्यवस्था होनी चाहिए। भवन में पीछे की तरफ एक बड़ी खिड़की होनी चाहिए।
मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स में स्टेयर्स ऐसी जगह होनी चाहिए जो भवन के चारों तरफ से पहुँच रखता हो। जहाँ तक हो सके ऐसे भवनों में आरसीसी की स्टेयरकेस होनी चाहिए। स्टेयरकेस की दीवारों पर अग्निसह पदार्थ का प्लास्टर किया हुआ होना चाहिए। सभी internal staircase fire resisting material की बनी होनी चाहिए, जैसे आरसीसी और एंट्रेंस डोर फायर प्रूफ होने चाहिए। यदि पॉसिबल हो तो स्ट्रेट फ्लाइट टाइप स्टेयरकेस होनी चाहिए। लिफ्ट शाफ्ट की दीवार फायर रेजिस्टिंग मटेरियल की बनी होनी चाहिए और शाफ्ट सबसे ऊपर से वेंटेड होनी चाहिए। स्ट्रेट फ्लाइट टाइप स्टेयरकेस को फायर एस्केप स्टेयरकेस भी कहते हैं। इसकी विड्थ 75 सेंटीमीटर से कम न हो और 15 सेंटीमीटर ट्रेड व 20 सेंटीमीटर राइज होना चाहिए। नंबर ऑफ राइजर अधिकतम 16 होने चाहिए। Thank you.